जब किया जाता है तो इस संबंद में जो पंजी प्रविष्टियां दी जाती है वो इस प्रकार है अगोशित संपत्ति के संबंद में जब अगोशित संपत्ति के संबंद में जब अगोशित संपत्ति के संबंद में एंट्री की जाती है realization account debit to cash और bank account अगोशित संपत्ति यदि कोई साजेदार ले लेता है तो हम पंजी प्रविष्टी करेंगे partners capital account debit to realization यदि अगोशित दायत्तों का भुकतान किसे साजेदार द्वारा किया जाता है तो हम general entry करेंगे realization account debit to partners capital account वसूली वयों के भुकतान के संबंद में जो पंजी प्रविष्टी की जाती है वो होंगी अगर वसूली वय का नगत भुकतान किया जाता है तो realization account debit to partners capital account या current account यहां पर हम उस साजेदार की हिसी की में लिखेंगे जिस साजेदार के द्वारा वसूली वय का भुकतान करने पर general entry होगी realization account debit to partners capital account यदि वसूली खाता बंद करना हो और लाब हुआ हो पर्म को तो लाब के दशा में general entry होगी realization account debit तो यहां पर हम general entry करेंगे पार्टनर क्यापिटल और करेंट एकाउंट डेबिट टू रेलाइज़ेशन इकाउंट वसूले खाते का प्रारूप इस प्रकार होगा वसूले खाते के debit साइट में हम सबसे पहले विविद संपत्ति यानि कि sundry assets के entry करेंगे अब जो इस पूरे chapter का हमारा महत्तोपूर्ण topic है यह हम कह सकते हैं कि महत्तोपूर्ण एक खाता जो हम बनाने जा रहे हैं वह होगा पुनर मुल्यांकन खाता अब पुनर मुल्यांकन खाता क्या है और यह क्यों बनाया जाता है किस तरह से हम इसको बनाते हैं और पुनर मुल्यांकन खाता बनाते समय किस किस बात का हमको ध्यान में रखना है हमको यह सब बात हम जानेंगे तो आए सबसे पहले देखते हैं यहां पर हम कि पुनर मुल्यांकन खाता का कंसेप्ट क्या है जब हम पुनर मुल्यांकन खाता बनाएंगे तो किन-किन अवधार्णाओं को अपने दिमाग में रखेंगे यहां पर जो पुनर मुल्यांकन होता है वो वास्तों में संपत्ति और दाइत्तु का होता है क्योंकि एक साजोधार फर्म से निवृत्त हो रहा है या मृत्त होकर वो अलग हो रहा है फर्म से अलग हो गया तो उस तिथी तक निवर्तिया मृत्यों की तिथी तक फर्म की पूरी संपत्ति और दाइतु की क्या इस्तिती थी इसको देखने के लिए हम पूर्णर मुल्यांकर खाते का निर्माण अगर कर रहे हैं तो हम यहाँ पर जो फर्म की संपत्तियां हैं स्थाई संपत्तियां जो में रखना है एक और कंसेप्ट हम ध्यान में अगर रखते हैं तो पुनर मिलांकन खाता अगर हम क्यालकुलेटरेंट करते हैं तो कभी भी मिस्टेक होने के संभावने नहीं रहेगी आपको यहां पे चार बिंदुओं को बहुत अच्छे से ध्यान में रखना है सबसे पहले संपथी के मूंले में क्या हुआ है कमी व्रिद्धी साथ ही साथ आपकोrajकाउंटेंट का गutive फॉलो करते चलना है अगर हम पहला कंसेप्ट तो अगर हम देखते हैं कि संपथी के मूले में वृध्धी हुई है यानि कि बैलेंस्ट . समायोजान वाली एमंट व्हें उससे ज्यादा है संपत्य के मूले में अगर वृद्धी हुई है तो जाहिर सी बात है संपत्य के मूले में होने वाली व्रिद्धी फर्म के लिए लाव है और क्यों की यह लाव है तो according to golden rule हम इसको credit side में लिखते हैं तो अगर संपत्ती के मूले में वृद्धी होती है तो वृद्धी की राशी को हमको पूर्ण मुल्यांकन खाते के credit side में लिखना है दूसरा concept अगर संपत्ती के मूले में कमी होती है तो क्योंकि कमी हो रही है इसलिए एक प्रकार की हानी है और क्योंकि यह हानी है तो इसको हमको पूर्ण मुल्यांकन खाते के debit side में लिखना है अब अगर हम दाइतों की बात करें तो हमको ये चेक करना है ये देखना है कि दाइतों की मूले में कमी हुई है या वर्धी हुई है यहां हम थार्ड स्टेप में देख रहे हैं कि मान लेजे दाइतों के मूले में कमी हुई है अब दाइत तो है हमारा liability है हमारी liability अगर कम हो जाए किसी को हमको 5000 देना था अब हमको उसको सिफ 3000 रुपए ही देना है तो यहां पर हमको लाब हो रहा है अब दाइत तो के कमी होने पर क्योंकि हमको लाब हो रहा है तो according to golden rule हम इस लाब की राशी को पुनर मुल्याकन खाते के credit side में लिखेंगे चौथा concept अगर just opposite अगर दाइत तो के मुल्य में व्रद्धी हो गई किसी लेंदार को हमको 5000 रुपए देना था लेकिन ब्याद साहित अब वो हमसे 8000 रुपए की मांग करता है तो यहां पर जो हमारी liability बढ़ गई दाइत तो के मुल्य में व्रद्धी हो गई वो कहीं न कहीं हमारे लिए हानी है extra expense है हमारे लिए तो संपत्ति का मुल्य अगर बढ़ जाता है और हानी होती है तो वो जो difference के amount है यह हम कह सकते हैं कि जितने की व्रद्धी हुई है सिर्फ उतनी ही राशी को हमको यहां पर पुनर मुल्यांकन खाते के debit side में लिखना है तो अगर इन चार concept को आप बहुत अच्छे से समझ लेते हैं बहुत अच्छे से follow करते हुए पुनर मुल्यांकन खाता बनाते हैं तो mistake होने के जो गुंजाईश होती हो बहुत कम हो जाती है अब अगला हमको देखना है कि जब हम इस तरह का पुनर मुल्यांकन खाता यहा पर हम एंट्री करेंगे आये देखते हैं कि जिब संपत्य और दायतू का मुल्य बढ़ता या घड़ता है तो किस-किस तरह की पंजी प्रविष्टिया दी जाती है जो जो मदें आएंगी वह होंगी डेटर्स प्लांट एंड मशीनरी पर नीचर बिल्स रिसीवेबल इसके अंतरकत हम लिखेंगे एक क्रेडिटर्स की अमाउंट तो हमने देखा कि संपत्ती के मूले में कमी और व्रिद्धी से कुछ अलग-अलग तरह की पंजी प्रविष्टिया दी जाती है इनको हमको याद करने या रटने की कोई ज़रत नहीं होनी चाहिए हम एकाउंटनसी का गोल्डन रूल फॉलो करते जाएंगे और पहले मैंने आपको जो चार कंसेप्ट बताए वो अगर आपका क्लियर है तो उसके आधार पर खुद आप उस जनरल एंटरी का निर्मान कर सकते हैं आईए इससे संबंदित कुछ प्रश्णों को हल करते हैं आ वा और सा अपनी पूंजी के अनुपात में लाभानी का विभाजन करते हैं 31 दिसंबर 2006 को उनका इस्थिटी विब्रेंट इस प्रकार था दाइट्व के अंतरगत लेंदार 3050 के थे पूंजी एक की 2000 बी की 1500 और सी की 1500 यानि कुल मिलाकर 5000 थी इस प्रकार संपत्यों के अंतरगत बैंक श्रेस 350 देंदार 3500 इसकंध 1500 यंत्र 2500 और उपस्के यानि फर्ण यहां पर हमें समयोजन इवं पंजी प्रविष्टियां देनी हैं यहां सबसे पहले हम पूनर मुल्यांकन खाते का निर्मान करेंगे क्योंकि पूनर मुल्यांकन खाते में हमने देखा कि जब भी कोई संपत्य यानि कि साई संपत्य का मुल्य कम होता है वह हमारे लिए प्रकार की हानी है और उसे हम डेविट साइट में लिखते हैं और अग रहतिया है फर्म का वो 2000 हो गया जबकि अगर हम बैलेंशीट में रहतिया देखें तो यहां पर जो रहतिया था वो 1500 था अब क्योंकि जो रहतिया है स्टॉक है वो 1500 से बढ़कर 2000 रुपए हो गया यानि कि यहां संपत्ती में वृद्धी हुई है और कितने के वृद्धी दूसरा यहां पर हम एज़स्मेंट देखते हैं कि मशीन का जो मूले है वो 1500 रुपए हो गया तो अगर हम अपनी बैलेंशीट में देखें तो पहले जो मशीन थी वो 2500 की थी और अब यह मशीन हो गई 1500 की यानि कि मशीन के मूले में 1000 रुपए की गिरावट आई है अब क्य लिखेंगे 1000 रुपए यहां हमको यह ध्यान रखना है कि से डिप्रेंस की अमाउंट को हमको लिखना है दूसरे बात हम यह कह सकते हैं कि जितने की कमी या जितने की व्रद्धी होई है सिर्फ उस राशी को ही हमको यहां पर दर्शाना है तो क्योंकि मशीन का मूले 1500 हो गया याने 1000 रुपए की कमी होई है और इसे हम डिबिट साइड में लिखेंगे मशीन खाता से 1000 अगले समयोजन में हम देख रहे हैं कि पनीचर का मूले 100 रुपए कर दिया गया जबकि पनीचर का मूले पहले 200 रुपए था और अब वो कम होकर 100 रुपए हो गया याने कि पनीच इसको पुनर मुल्यांकर खाते के डेविट साइड में लिखेंगे पनीचर खाता से और अमाउंट लिखेंगे 100 रुपए यानि जितनी राशी कम हुई है सिर्फ उतनी राशी हमको यहां पर लिखना है अब क्योंकि इसके अलावा अन्य किसी प्रकार का समयोजन यहां पर ह है नहीं इसलिए हम डेविट में से क्रेडिट माइनस करके बैलेंस निकाल लेंगे जिसे कि हम कैपिटल एकाउंट में ट्रांसफर करते हैं तो हम देखते हैं कि इसके डेविट साइट का जो टोटल है वह है ग्यारा सो और क्रेडिट में हैं 500 जब हम इसका बैलेंस निकालत कि आ वा औरचा अपनी पुझी के अनुपात में लाभानी का विभाजन करते हैं तो हम पुझी का अनुपात निकास निकालने के लिए हम जो आ वा और सा की वैलेंश के पूझी तो यह में चार, तीन और तीन का अनुपात निकल जाएगा, मतलब 600 गुड़ी 4 बटे 10, 240, 600 गुड़ी 3 बटे 10, 180, 600 गुड़ी 3 बटे 10, 180, तो ये जो राशी बैलेंस की आई, वो साजेदारों के पूंजी खाते में हस्तानतरी हो जाएगी, अब हम जब साजेदारों का पूंजी खाता बनाएंगे, तो जैसा कि हमने साजेदारों के पूंजी खाते के प्रारूप में देखा था, ठीक, इसी तरह सबसे पहले हम साजेदारों के पूंजी खाते में, पुरानी बैलेंस शीट का बैलेंस ट्रांसफर करेंगे, जो कि बैलेंस यहाँ पे हमको दिख रहा है, इसे हाँ ट्रांसफर कर लेंगे, जो कि क्रेट साइड में आया है, तो यह हो जाएगा हमारा 240, 180 और C के लिए भी 180, अब हम यहाँ पर समयोजन में देखते हैं कि पूंजी से संबंदित और कौन से समयोजन यहाँ पर हम दिए गया है, तो यहाँ पर हम सबसे पहले देखते हैं कि जो ख्याती में जो रिटार होने वाला साज़ेदार है, C उसका हिस्सा क्या है, तो फर्म की ख्याती का मुल्यांकन क्योंकि अठारा सो रुपय से किया गया है, और इसमें C जो कि फर्म से रिटार हो रहा है, अगर हम उसका हिस्सा क्याल्कुलेट करें, तो अठारा 40 रुपए C के हिंसे की ख्याती है उसको हमको जो बचे हुए साजेदार है यानि A और B उन दोनों का जो अनुपात है उसमें समयोजीत हमको इसको कर देना है तो अगर हम ऐसे करते हैं तो हमारी जो समयोजन के हाँ पर प्रविष्टी होती है वो होगी A का पुंजी खाता से तो इस प्रविष्टी के अधार हर पर हम साजेदारों के पुंजी खाते के Depit साइड में लिखेंगे C के पुंजी खाता से तो ए के अंतर्गत जोम अंट आएगी वो 309 बिके अंतर्गत जों आएगी वो 2301 रुपया आएगी इसी कि हम जब विप्रीत प्रविष्टी करेंगे क्योंकि हमारे GenργOύ, एक पुझी खाता डेविट, CO2 पुझी खाता देविध, co2 प्रविष्टी daino तो जब हम इसकी विप्रीत प्रविष्टी करेंगे, तो हम साज़ेदारों के पूझी खाते के credit side में लिखेंगे A के पूझी खातक को और C के column में हम इसकी amount 309 लिखेंगे और B के पूझी खातक को यानि C के कॉलम में हम इसकी 231 सुपर के मों लिखेंगे, अब साजयदारों की फूंजी खाते में क्यूंकि किसी प्रकार का समयोजर नहीं बचा तो अब हम निकालेंगे इसका बैलेंस, सबसे पहले C जो कि रिटायर हो रहा है उसका बैलेंस निकालके हम यह देखेंगे कि क्य हमको कुछ राशी वापस करनी है या हमको उससे कुछ राशी वापस लेनी है तो यहां पर हम देखते हैं कि सी का फूंजी खाता जो है उसका जो ट्रेडिट टोटल है वह है दो हजार चालिस और डेबिट में मात्र 180 रुपए है जाने कि इन दोनों का डिफरेंस 860 क्रेडिट में और डेबिट अगर आम उसका बैलेंस 1,38 तो ब बैलंस होता है एक हजार नवासी रुपए अगर हम एक का बैलäs निकले तो क्रेडइट साइड में क्योंकि 2000 के माउंट है और डेबिट के माउंट याने 240 और 309 को माइनस कर देते हैं तो जो बैलेंस बचता है वह 1459 रुपे बचता है अब क्योंकि हमें balance प्राप्त हो गया है A और B का और हमने ने देखा कि C का जो है वह account जो है वह 1860 रुपया से loan account में transfer हो रहा है तो अब हम इसके general entry कर लेंगे general entry में हम उन्ही बिंदो को general entry हम उन्ही बिंदो के अधार पर करेंगे जिन बिंदो के अधार पर हमने पूर्णर मुल्यांकन खाता बनाया है और पूर्णी खाते में जो हमने posting की है तो सबसे पहले क्योंकि हमने देखा कि इस टॉक की जो valuation है रहतिया जो है वह पहले था पंदरा सो रुपए और बाद में उसकी वैल्यू पास दो हजार हो गई यानि कि पास रुपए उसकी मुल्य में बढ़ोतरी हुई है और क्योंकि यह लाव है हमने revolution account के credit side में इसकी entry की है तो यहां पर यह general entry हो जाएगी सकंद खाता डेबिट पुनर मुल्यांकन खाता से पास सो रुपए से entry होगी दूसरा हमने देखा कि machinery में वृद्धी होई है और हमने इसकी पोस्टिंग जो है वह पुनर मुल्यांकन खाते के debit side में की है तो पुनर मुल्यांकन खाता डेबिट मशीनरी खाता से तीसरा हमने देखा कि furniture की राश्री में सो रुपए की कमी होई है और पुनर मुल्यांकन खाते के debit में हमने इसकी प्रविष्टी की है यहां पर यह जनरल एंट्री हो जाएगी पुनर मुल्यांकन खाता डेबिट furniture खाता से और सो रुपए से की अंट्रियों करेंगें तो हम जो के हिस्से के गुद्विल के एमांट की 540 उसे और बी के हिस्से में हम बांट देंगे यानि कि आ का पुंजी खाता डेबिट 231 और सी का पूंजी का सी के पूंजी खाता से यानि निकाला था अब जो पुनर मुल्यांकन खाते की हानी है क्योंकि वह पूंजी खाते में ट्रांसफर हो जाती है इसने इसके लिए पंजी प्रविश्टि करेंगे एक पूंजी खाता देविटे पूंजी खाता डेविटे उनर मुल्यांकन खाता से यहां पर एमाउंट एक लिए 240 इकली 180 और इकली 108 में यहांब जो जहानी की जैन राशी है यहांब तर वह 600 उप्रेंग कि में एक पॉम में साज़ेदार है जो क्रमिशा एक बटे दो एक बटे तीन एक बटे च्छा के अनुपात में लाभानी वितृत करते हैं इनका इस्थिती विवरंट दिया गया है जिसके अंतरकत हम देख रहे हैं कि इनका जो दाइत है वो है देविपत्र 6400 नेंदार 12500 पूंजी यहां पर दे गई है शशी कांट की 40,000 सूरे कांट की 25,000 और रमा कांट की 20,000 अब तक फर्वी की कुल पूंजी है लाभानी एका लेखा का जो बैलेंस है वहां पर यह चिप्थे में 4500 से दर्शाया गया है सब पत्ति साइड हम देखे तो हस्तस रोकड 150 अधिकोश रोकड रहनी की बैंक में रोकड 25,500 प्राप्तिवी पत्र 5,400 देंदार 17,800 इसकंद 22,300 उपसकर 3,500 सयंत्रादी 9,750 और भावन 24,000 रुपए के हैं समय उजन पर एक नजर डालें तो शशी कांट दिनांग 30 जून 2006 से उकार घ्रण करता है तता उसके अंजों का मुल्यांकन सार्थ क संपत्ति का निम्न प्रकार से मुल्यांकन करकी किया गया इसकंद 22,000 रुपए पर उपसकर 33,000 रुपए पर सयंत्र 9,000 पर भावन 20,000 और संदीक धरिण के लिए 850 रुपए प्रिथब कर दीए गये यहां कि ख्याती का मुल्यांकन 6000 रुपए निश्रित किया गया शाषी क को अवकाश ग्रहन करने पर ग्यारहजार पचास रुपय रोकड और शेश जो राशी बच्ती वह तीन समान वार्षी प्रभागों में पांच प्रतिशत वार्षी व्रिद्धी साइट यहां पर हमें शशीद पूंजी खाता और शशीकांद का रिण देखा तयार करना है तो स सबसे पहले हम समयोजनों के अधार पर पूंजी पूर्ण मुल्यांकन खाते का नर्माने हाँ पर करेंगे तो हम देखते हैं यहां पर कि इसकंद जो कि बैलेंशेट में यहां 22,300 रुपय से दर्शाया गया है और समयोजन में उसे 20,300 उसे 20,000 रुपय कर दिया गया है तो ह यहां पर देख रहे हैं कि 23,300 रुपय की हानी जो है वह सकंद के संबंद में हो रही है अब क्योंकि हानी है तो इसे हम पुरार मुल्यांकन खाते के डेविट साइड में 23,300 रुपय लिखेंगे दूसरा समयोजन अगर हम देखें तो उपसकर को हम देख रहे हैं कि जो बैल 500 रुपय की कमी आई है अब क्योंकि फनीचर संपत्ति है और संपत्ति के मूले में कमी आई है यानि कि यहानी है पास्ट रुपय की और अगर यहानी है तो इसे हम पुरार मुलांकन खाते के डेविट साइड में लिखेंगे तो तो मशीन अब जो है वह 9000 की हो गई है पहल निए है तो जितनी की मूलांकन खाते के कंदा करनी पडिल्लांकन इस बात को लेकर कन्फूज है कि कौन से लिखी जाए बैलेंशेट की लिखी जाए कि लिखी जाए लेकिन आपको यह तो समझेंगे आपको लिखना है जैसे होजार साथ कोजार मानिदा होजारानीं कि साथ सोपचाइस याज है कि अगर तो वहां की मुल्य में चार हजार पै की कमी यह तो जिटने की कमी आई है तो सिर्फ उतने से ही हम यहां पर एंट्री करेंगे दूसरी बात कि भवन जो है वह पहले चौबिस का था अब बीस का हो गया यानि कि चार हजार रुपए कि इसमें कमी आई है और कमी आई है यानि कि हानी हुई है तो उसे हम भवन खाता से लिखेंगे और चार हजार से ही इसके करेंगे कि नैस्ट यहां पर हम देखते हैं कि अब इसी प्रकार के संपथ्यों और दायतों के बारे में हमपा कोई जानकारी नहीं है लेकिन संदिक संदिक द्रीण के लिए कि यहां पर हमारे जो समयुजन है संपत्ती और दायत्यों में व्रद्धि के वह समाथ हो जाते हैं तो अब हम इस account को फुला मिलांकर खाते को बंद करेंगे और हम देखते हैं कि यहाँ पर credit side में किसी प्रकार की कोई प्रविष्टी नहीं हुई है सारी प्रविष्टी है debit में हैं तो यहाँ balance निकालने की कोई ज़र्वत नहीं पड़ रही है हमको यहाँ प्रविष्टी में हूँ जब हूँ जाएगा अब इस 8400 को हम किस अनुपात में अनुपात में के इससे पहले हम इस अनुपात को व्यवस्तित कर लेंगी हम यहां पर देख रहे हैं कि एक बटे दो एक बटे तीन और एक बटे च्छह लिखा गया है तो क्यूंकि जो मैक्जिमम हर में जो है वो छह है तो हम बागी जो दो अनुपात है शशी कांट और सूरे कांट के उनको भ मैं कि दो यहां पर दीए रहा है कि इस का बाग भाग 1 वैंक बटे करेंगा अरक वह भांच को दो से मल्टिप्लाई करना पड़ेंगा को टो अल्रेदी एक बटे नुपात कर सब्सक्राइस तो यहां बहसे यांदिए यहांदा अनुपात हो जाता है यह हो जाता है तीन अनुपाद दो अनुपाद एक तो यह जो 8400 की अमाउंट है इसे हम शशीकांद सूरेकांद और रमाकांद में जब बाटेंगे तो शशीकांद को 4200, सूरेकांद को 2800 और रमाकांद को 8400 रुपे मिलेगा अब क्योंकि पूनर मुल्यांकन खाता हमने कम्प्रीट कर लिया है तो पूनर मुल्यांकन खाते के अधार पर हम साजेदारों के पूंजी खाते के निर्माण के लिए सबसे पहले हम बैलेंस को ट्रांसफर करेंगे यहां पर हम बैलेंशेट में देख रहे हैं कि जो साजेदारों का बैलेंस है गत्रश का वो है 40,000 शाषिकांद का 25,000 सूरेकांद का और 20,000 रमाकांद का आउसा पर 14,000 सूरेकांद केस्ट में एक और 250,000 स算बस्वी में लिख लेंगे तो जैसे कि यहां परारिंशेट में दर्शाया गया है कि 4500 रुपई का बैलेंस यहां पार बचा था तो वो जो 4,000 रुपई की लाव. लाभानी है अब क्यूंकि यह जो बैलेंशेट है यह शैशीकांद के निवर्त्य होने के पहले की है तो यह शैशीकांद सभी साज़ेदारों में यह वित्रत की जाएगी लाभानी की राशी और इसका वित्रण का उपात वही होगा जो अभी तक हम यहां पर अनुपात का प् हिस्से में 2250 और सोर्यकांद के हिस्से में 1500 और रमाट के हिस्से में 750 रुपे की अमांट आएगी अब यहां पर हम एक चीज और देख रहे हैं कि प्रशन में सपस्ट रूप से दिया गया है कि शशीकांद को अवकांज ग्रेंड करने पर 11,500 यहां पर दी जाएगी तथा शेश जो है वो समान तीन वार्षिक प्रभागों में दिया जाएगा तो जो हमने उनको पेमिंट कर चुका है ग्यारा हजार पचास रुपया पहले उसकी हम एंट्री कर लेते हैं तो क्यूंकि ये पेमिंट शेशिकांट को दी जा रही है तो जनरल एंट्री होगी शेशिकां मुल्यांकन जो है वो चuto6000 रुपय से किया गया लिए क्योंकि कि ख्याती का मुल्यांकन 6000 रुपय है और इसमें होने वाला साज़िदार है यानि कि शषिकांट अगर उसके हिस्थे को हम अलग कर देते हैं यानि शशीकांद का हिस्सा निकालने के लिए हम 6,000 गुड़े 3 बटे 6 अगर करते हैं तो हमको 3,000 रुपए जो है वो शशीकांद के हिस्से की अमाउंड या मिल जाती है और उस 3,000 रुपए के हिस्से की अमाउंड को जो बचे हुए साज़ेदार है उनमें एड किस अनूपात में हमको एड़्जिस्ट करना है जो हमारे पास बचा हुआ जानिकि यहां पर ढुया वेह एक अब यहां पर क्यूंकि शशीकांद रिटायर हो गया तो जो नया अनुपाद बना इंका वो हो गया दो अनुपाद एग सूरे कांथ को जब बितृत करेंगे तो 2,000 रुपए सूरी कांथ के हिस्से में आएगा और 1,000 रुपए रमा कांथ के हिस्से में आएगा जिसकी अगर हम पंजी प्रविष्टि देखें तो वह होगी सूरी कांथ का पुंजी खाता डेबिट रमा का पुंजी खाता डेबिट शेशी कांथ के पुंजी खाता से त दो हजार और रवबीकांथ में हम एक उजार के प्रवbnощy करेंगे अब क्योंकि पूंजी खाते की जो भी एंट्रेज होते थी वह कंप्लेट हो चुकी है तो अब हम निकालेंगे बैलेंस सबसे पहले हम देखते हैं कि शशीकांत जो रिटार होने वाला साजेदार है उसके खाते की क्या इस्थिकी है तो यहां पर अगर हम शशीकांत के फूंजी खाते का क्रेडिक साइट का टोटल करते हैं तो हमें 45,250 रुपए की राशी प्राप्त होती है और इसमें से अगर हम डेबिट को माइनस कर देते हैं यानि कि 4,200 और 11,050 माइनस कर देते हैं तो हमें जो 30,000 रुपए की अमाउंट जो बैलेंस बचेगा वो शशीकांत के लोन इकाउनमी ट्रांस्वर हो जाएगा जो कि उसको भाविश्य में तीन समान प्रभाप्तों में और 5 प्रतिशत वाडशी व्रिद्धी के साथ हमको दे होगा इस तरह से जब हम सूर्यकांत का क्रेडिट बैलन्स देखते हैं क्रेडिट साइट का टोटल देखते हैं तो वहां पर 26,500 हमें धनराशी प्राप्स होती है जिसमें से अगर हम डेबिट के अमाउंट यानि अठाइस सो और 2,000 को माइनस कर देते हैं तो 21,700 रुप प्राप्त होता है इसमें से अगर हम रमकांद का डेबिट बैलन्स यानि चाउदा सो और 1,000 माइनस कर देते हैं तो हमें 18,350 वह रमकांद के लिए बैलन्स प्राप्त हो जाता है तो यह तो हमारा साजेदारों का पूंजी खाता तयार हो गया अब इस प्रश्न में जो नया जो है उसको हमको तीन किस्तों में देना है तीन समान किस्तों में उसको देने का प्रयास करेंगे और साथ में प्रतिशत उसमें वार्षिक व्रिद्धी हम कह सकते हैं कि व्याज भी लगाया जाएगा तो उसके लिए हम जिस फॉर्मिट का निर्मान करेंगे वह कुछ इस प पूजी खाते में हम उसको अप्रदान कर चुके हैं अब जो 30,000 रुपे के अमाउंट है वो हम सबसे पहले क्रेडिट साइट में लिखेंगे तो यहां पर क्योंकि जो चिठ्ठा है वो 30 जून 2006 को बंद हो रहा है तो यहां पर 30 जून को बंद हो रहा है यानि के 1 जुलाई से नया खाता जो है वो प्रारम्द होगा तो जबzychं 1 जुलाई से नया खाता यहां पर प्रारम्द करेंगे तो हम देखते हैं कि शशी कांद के पूंजी खाता को जिसे कि हमने पूंजी खाता से ट्रांस्टर करके यहां पर लाया है अब क्योंकि प्रेशन में पांच प्रतिशत ब्याज के बारे में भी बताया गया है तो 30 जून को वर्ष के अंत में जब हम इस पर ब्याज देंगे तो 30,000 का 5% एक वर्ष का 1500 रुपय ब्याद जो है वो दे होगा तो यहाँ पर हम देखते हैं कि फुल जो टोटल एमाउंट है वो यहाँ पर 31,500 रुपय आ जाती है अब जब हम इनका बुक्तान करते हैं तो हम यहाँ पर देखते हैं कि और यहाँ पर क्योंकि यह जो दे धनराशी है उसे 3 समान किस्तों में देना है तो 30,000 रुपय की जो धनराशी है उसका एक तिहाई या वन थट जब हम कैल्कुलेट करेंगे तो इस वर्ष हम शशिकान को 10,000 रुपय देंगे और 7 में 1,500 रुपय ब्याद देंगे यानि कि कुल मिलाकर हम 11,500 का भुखतान करेंगे तो इसे हम शशिकान के रिंग एकांट के डेबिट साइड में रोकड खाता से इस प्रकार प्रविष्टी करेंगे 10,000 उसकी रिंड की राशी और 1500 जो है वो ब्याज की राशी यानि कुल मिलाकर 11,500 भुपतान करेंगे इस तरह से 31,500 जो उसका क्रेडिट टोटल था उसमें 11,500 रुपय का भुपतान करने के बाद अब 20,000 रुपय की राशी और शेश बचती है जिसे हम वर्ष के अंत में 20,000 रुपय का जो शेश है उसे अगले वर्ष के प्रारव में यानि की 2089 में एक जुलाई को शेश लाया गया करके क्रेडिट साइड में 20,000 रुपय से उसकी प्रविश्टी हम करेंगे अब यहां पर क्यूंकि 20,000 रुपय बचा है तो इस 20,000 रुपय पर जब 5% ब्याज लग है अब हम इसका भुगतान किस प्रकार से शशिकांद को करेंगे यह हम देखते हैं शशिकांद के रिड़ खाते के डेबिट साइड में तब से पहले हम रोकड़ खाता से इस प्रकार प्रविश्टी करेंगे और इसकी अमाउंट हम किस तरह लिखेंगे क्योंकि 30,000 रुप करेंगे अब यहां पर हम देख रहे हैं कि 21,000 रुपए में से 11,000 रुपए का भुपतान हमने कर दिया है शेश जो राशी उसको देबची है वो है 10,000 रुपए की इस तरह से हम इस वर्ष्ट के अंतिका खाता बंद कर देंगे और अगले वर्ष्ट के प्रारंब में आने क 2910 में एक जुलाई को जब इस शेश को हम लाएंगे तो यह हमारा शेश 10,000 रुपए का आजाएगा फिर यहां पर हम देखते हैं कि 5% ब्याज हमको फिर से देना है तो 10,000 का 5% ब्याज जब हम लगाएंगे तो 500 रुपए यहां पर ब्याज की राशी होगी इस तरह से हम द ब्याज में उसको सारी राशी दे दी जाएगी कोई वीडियो नहीं बचेगा तो पूरी की पूरी 10,500 की राशी यहां किस प्रकार देंगे क्योंकि वन थर्ड के इसाब से 10,000 उसको दिया गया और प्लस 500 उसे ब्याज दिया गया तो कुल मिलाकर 10,500 की राशी का भुकतान शशिकान को कर दिया गया तो यहां पर किसी भी प्रकार की राशी शीट नहीं बचेगे